नमस्ते छात्र मित्रों, आज हम विषय हिंदी कक्षा-नौवीं के पहली इकाई में ये सखी यह पूरक पठन पर दी गई कविता की जानकारी हासिल करेंगे। इस कविता के कवि हैं अमीर खुसरो। इनका जन्म बारह सौ तिरपन पटियाली ईटा, उत्तर प्रदेश और मृत्यु 1325 में हुई। अबुल हसन यमीनुद्दीन खुसरो जनसाधारण में अमीर खुसरो के नाम से प्रसिद्ध है। वे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने हिंदी, हिंदवी और फारसी में एक साथ लिखा। अमीर खुसरो अपनी पहेलियों और मुकरियों के लिए जाने जाते हैं। इनकी प्रमुख कृतियाँ हैं तुहफा तुस सिगर, वसतुल हयात, गुर्रातुल कमा, नेहायतुल कमाल, दोहे, घरेलू नुस्खे, कह मुकरिया, दु सुखने, ढकोसले, अनमेलिया, उलट बासिया आदि। पद्य संबंधी में देखिए मुकरिया। यह लोक प्रचलित पहेलियों का ही एक रूप है जिसका लक्ष्य मनोरंजन के साथ साथ बुद्धि चातुर्य की परीक्षा लेना होता है। अमीर खुसरो ने इन मुकरियों के माध्यम से अपनी विशेष शैली विशेष शैली में पहेलियाँ एवं उनके उत्तर दिए हैं। मुकरिया क्या है? जैसा कि नाम से प्रतीत होता है, कह मुकरिया या मुकरिया का सीधा सा अर्थ होता है कही हुई बातों से मुकर जाना, और इस बंद में होता भी यही है। ये चार पंक्तियों का बंद होती है जिसमें पहली तीन पंक्तियां किसी संदर्भ या वर्णन को प्रस्तुत करती हैं, परंतु स्पष्ट कुछ भी नहीं होता। यानी मुकरिया पहेलियों का ही एक मनोरंजक रूप है। इनका उद्देश्य बुद्धि चातुर्य की परीक्षा लेना होता है। प्रस्तुत पद्य पाठ में अमीर खुसरो की नौ मुकरियां प्रस्तुत प्रस्तुत की गई हैं। इन सभी मुकरियों का उत्तर साजन होने का भ्रम होता है, पर नायिका बड़ी चतुराई से उनके उत्तर देती है। इससे पाठक के मन में कुतूहल होता है। इस संपूर्ण पद्य पाठ में नायिका अपनी सखी से यह मुकरिया पूछती है, पहेलियों की तरह ही यह मुकरिया पूछती है, और जब नायिका को यह भ्रम होता है कि इसका उत्तर साजन ही है, तो नायिका बड़ी चतुराई से उनका उत्तर अलग ही देती है।
इस कविता की तरफ़ ध्यान। रात समय वह मेरे आवे, भोर भये घर उठी जावे। यह अचरज है सबसे न्यारा, ए सखी साजन ना सखी तारा। शब्दार्थ देखिए, आवे आना, भोर सुबह प्रातः काल, भय हो जाना, जावे जाना, अचरज आश्चर्य, न्यारा निराला, सखी सहेली। नायिका अपनी सखी से कहती है कि रात के समय वह मेरे पास आता है और तड़के उठकर अपने घर चला जाता है। यह सबसे अलग ढंग का आश्चर्य है। उसकी सखी पूछती है कि क्या वह साजन उसका पति है? नायिका जवाब देती है, नहीं सखी, वह तारा है। देखिए, तारा रात में ही सितारे हमें चमकते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन सवेरे वह सब गायब हो जाते हैं। तो यहाँ पर इसी बात का सहारा लेकर यह बड़ी अच्छी तरह से मुकरी पूछी गई है। आगे देखिए, वह आवे तब शादी होई, उस दिन दूजा और न कोई। मीठे लागे वाके बोल, ए सखी साजन ना सखी ढोल। शब्दार्थ, दूजा दूसरा, कोई कोई, वाके उसके। नायिका कहती है कि उसके आने पर शादी होती है। उस दिन किसी अन्य की कोई पूछ नहीं होती। उसके स्वर बहुत मीठे लगते हैं। नायिका की सखी उससे पूछती है कि क्या वह साजन है? नायिका जवाब देती है, नहीं सखी, वह ढोल है। छात्र मित्रों, जब शादी ब्याह में ढोल बजता है तो सच में उसकी आवाज़, उसका वह बजना सबको बड़ा अच्छा लगता है। वरना ऐसे वैसे अब कभी भी ढोल बजाया तब अच्छा लगता है क्या? नहीं। लेकिन शादी के वक्त जब ढोल बजता है तब कोई अच्छी बात घटने का भी हमें संकेत मिलता है। तो शादी के वक्त ढोल का जो महत्व है इस मुकरी में बताया गया है। आगे देखिए, जब मांगू तब जल भरी लावे, मेरे मन की तपन बुझावे। मन का भारी तन का छोटा, ए सखी साजन ना सखी लोटा। शब्दार्थ, मांग मांगू मांगना, जल पानी, तपन गर्मी ताप, भरी भरकर, लावे लाना, तन शरीर। नायिका कहती है कि जब मैं उससे मांगती हूँ वह पानी भर लाता है, वह मेरे मन की गर्मी बुझा देता है। उसका दिल बहुत बड़ा है पर उसका शरीर बहुत छोटा है। उसकी सखी पूछती है, सखी क्या वे साजन हैं? तब नायिका जवाब देती है, नहीं सखी, वह लोटा है।
यानी कि जब भी हमें प्यास लगती है, लोटा भर पानी पीकर हम हमारी प्यास बुझाते हैं। उसी के संदर्भ में यह मुकरी बड़े ही खूबसूरत शब्दों में दी गई है। आगे देखिए, बेर बेर सोवत ही जगावे, ना जागू तो काटे खावे। व्याकुल हुई मैं हक्की बक्की, ए सखी साजन ना सखी मक्खी। शब्दार्थ, बेर बेर यानी बार बार, सोवत ही यानी कि नींद से, सुप्ता अवस्था से, जगावे जगाती है, व्याकुल बेचैन, हक्का बक्का भौचक्का अचरज में पड़ जाते हैं वैसा। नायिका कहती है कि वह बार बार मुझे सोते से जगा देता है, यदि मैं नहीं जागती तो वह मुझे काटता है, इससे मैं विकल और आश्चर्यचकित हूँ। विकल यानी कि कहीं ना कहीं व्याकुल हूँ और आश्चर्यचकित भी हूँ। नायिका की सखी उससे पूछती है कि सखी क्या वे साजन है? नायिका जवाब देती है, नहीं सखी साजन नहीं, वह तो मक्खी है। आप सभी को पता होगा, मक्खी जब भी भिनभिनाती है हमें शांत नहीं लगता, और अगर सोते वक्त भिनभिनाए तो बड़ा ही बेचैन और व्याकुल प्रतीत होता है। तो यहाँ पर वही सही शब्दों में यहाँ पर मुकरी में मक्खी के बारे में पूछा गया है। लेखिका नायिका की जो सखी होती है उसे लगता है कि वह साजन है, परंतु नायिका बड़ी चतुराई से जवाब देती है वह तो मक्खी है। छात्र मित्रों, आज हम इस वीडियो में यहीं तक जानकारी हासिल करेंगे। अगले वीडियो में हम बाकी पद्य की कविता, बाकी कविता की जानकारी, उसका भावार्थ, उसके शब्दार्थ सबकी जानकारी हासिल करेंगे। धन्यवाद।